आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमारा आज का प्रश्न है, अनिल और निखिल एक व्यवसाय आरंभ करते हैं जिसमें वह क्रमशः तैतीस सौ रुपये और पाँच हजार रुपये निवेश करते हैं। यदि उनको सोलह सौ साठ रुपये का लाभ प्राप्त होता है तो उस लाभ में अनिल का कितना हिस्सा होगा? हमारे पास जो विकल्प दिए गए हैं ये है पहला विकल्प, दूसरा विकल्प, ये है तीसरा विकल्प और ये है चौथा विकल्प। तो आइए अब हम इस प्रश्न को हल करते हैं। जैसा कि हम जानते हैं लाभ बराबर होता है, लाभ हमारे पास बराबर होता है निवेश गुणा समय के बराबर। तो यहाँ पर हम निकालेंगे इन दोनों को प्राप्त हुए लाभ का अनुपात। तो यहाँ पे हम सबसे पहले लिखते हैं अनिल को। अनिल अनिल ने कुल जो पैसे निवेश किए हैं वो बराबर हैं तीन हजार तीन सौ के। और यहाँ पर हम ये मान लेते हैं कि वो एक साल के लिए कर रहे हैं क्योंकि दोनों का समय बराबर है। इसका अनुपात निखिल के साथ, तो निखिल ने जो पैसे निवेश किए हैं वो बराबर हैं पाँच हजार रुपये के, और वो भी हम मान लेते हैं कि उसने एक साल के लिए किए हैं। तो यहाँ पर इन दोनों का जो अनुपात है वो बराबर होगा तैतीस अनुपात पचास के बराबर, और ये इन दोनों को प्राप्त हुए लाभ का अनुपात है। हमें कुल लाभ दिया गया है, लाभ बराबर है, लाभ बराबर दिया गया है एक हजार छह सौ साठ रुपए के। तो हमें अनिल का हिस्सा बताना है। तो यहाँ पर अनिल का हिस्सा बराबर होगा, अनिल का हिस्सा बराबर है, यहाँ पर अनिल के लिए हमारे पास जो लाभ का अनुपात है वो बराबर है तैतीस के वटे कुल अनुपात। कुल अनुपात यहाँ पर हम दोनों को जमा कर देंगे, तैतीस जमा पचास, और जो लाभ प्राप्त हो रहा है वो है सोलह सौ साठ रुपए के। तो अब हम इसको हल करते हैं, ये बराबर होगा तैतीस वटे तिरासी गुणा सोलह सौ साठ, और इसको हल करने पर ये हमें मिलेगा तैतीस गुणा बीस, जो कि बराबर होता है छह सौ साठ रुपए के। तो उनको कुल लाभ प्राप्त जो हो रहा है उसमें से जो अनिल का हिस्सा है वह बराबर है छह सौ साठ रुपए के, और यही हमारा उत्तर है। और हम देख सकते हैं यहाँ से हमारा जो विकल्प सही हो रहा है वह है विकल्प नंबर चार। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।